रणबीर कपूर, संजय दत्त और वाणी कपूर स्टार्स फिल्म शमशेरा सिनेमा घरों में दस्तक दे चुकी है। इस फिल्म से रणबीर कपूर ने जहां चार साल बाद पर्दे पर वापसी की है तो उनके दोस्त करण मल्होत्रा ने सात साल बाद कमबैक किया है। शमशेरा को लेकर उम्मीद की जा रही थी कि ये इस साल की सबसे बड़ी हिट फिल्म बनेगी। बिग बजट फिल्म निर्माता आदित्य चोपड़ा ने यश राज बैनर के तले बनी अपनी फिल्म शमशेरा की रिलीज के लिए मेकर्स ने पूरी ताकत झोंक दी। फिल्म के प्रमोशन को लेकर स्क्रीन काउंटर तक सब पर नजर रखी गई। कई शहरों में कास्ट ने जमकर प्रमोशन किया तो फिल्म 4350 स्क्रीन पर रिलीज हुई। बावजूद इसके शमशेरा बॉक्स ऑफिस पर दम तोड़ती हुई नजर आ रही है। कमाई के शुरुआती आंकड़ों को लेकर आई मीडिया रिपोर्ट की माने तो फिल्म शमशेरा का पहले दिन का कलेक्शन बम मुश्किल ढाई करोड़ के अंकों को छू सका है। बॉक्स ऑफिस इंडिया की रिपोर्ट के मुताबिक रणबीर कपूर की फिल्म शमशेरा ने पहले दिन केवल 10 करोड़ रुपए का बिजनेस किया है, जो कि उम्मीद से भी काफ़ी कम है। सूत्रों के मुताबिक फिल्म को बनाने में 150 करोड़ रुपए से ज़्यादा लगे हैं। ऐसे में पहले दिन की कमाई को देखते हुए मेकर्स भी काफ़ी परेशान हैं। बता दें कि शमशेरा को 4000 स्क्रीन पर रिलीज किया गया था। फिल्म के 150 करोड़ के बजट को अगर देखें तो ये आंकड़ा 10 प्रतिशत को छूता भी नजर नहीं आ रहा। ऐसे में शमशेरा के लिए आगे की राह बमुश्किल होती जा रही है। रणबीर कपूर की शमशेरा कोरोना के बाद दूसरी रिलीज होने वाली सबसे बड़ी फिल्म है। ये फिल्म 4000 स्क्रीन पर रिलीज हुई है। शमशेरा की बात करें तो इसे करण मल्होत्रा ने डायरेक्टर किया है। वह एक बार फिर अपने एक्टिंग से फैंस का दिल जीतने में कामयाब साबित हुए हैं। कार्तिक आर्यन की फिल्म भूल भुलैया टू ने पहले दिन 14 करोड़ का बिजनेस किया था। ब्यूरो रिपोर्ट, Delhi Samachar.